नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का Knowledge Gain चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं कि HHP loco में जो Tractive Effort Meter है, जिसको कि लोड मीटर भी कहा जाता है, अगर वो रिस्पांस नहीं कर रहा है तो हम क्या क्या trouble shooting करेंगे। यानी हमारा TE मीटर, हमने थ्रटल एडवांस किया लेकिन हमारा TE meter nahi aa raha hai, तो ये हमारे कुछ बेसिक रीज़न है जिसके कारण हमारा Tractive Effort काम नहीं करेगा। जैसे रिवर्सर हैंडल अगर न्यूट्रल पर है तो हम उसको फॉरवर्ड में कर देंगे। ECP engine control panel पर अगर लगा जो आइसोलेशन स्विच है, अगर वो आइसोलेट है तो हम उसको रन पे कर देंगे। और कंट्रोल स्टैंड नंबर दो यानी लॉन्ग हुड वाले कंट्रोल स्टैंड पर जो जीएफ और ईआर का स्लाइडर स्विच है, अगर वो ऑफ है तो हम उसको ऑन कर देंगे। अगर डुअल कैब है तो ये दोनों स्विच असिस्टेंट साइड लगा होता है। ECC 1 panel पर जो जीएफ का सर्किट ब्रेकर है, अगर वो ऑफ है तो उसे ऑन कर देंगे और ट्रिप है तो उसको हम रीसेट कर देंगे। इसके अगर ये सारे रीज़न नहीं हैं तो फिर हम ई एम टू थाउजेंड पर जो एल सी सी है उस पर हम मैसेज को पढ़ेंगे कि वो मैसेज क्या है। जैसे अगर कोई भी आइडलिंग सेफ्टी डिवाइस ऑपरेट हुई तो भी हमारा टी नहीं आएगा। जैसे अगर डिस्प्ले पर पावर ग्राउंड का मैसेज है तो हम इससे संबंधित trouble shooting करेंगे। इससे जो संबंधित trouble shooting है उसका हमने एक वीडियो बना रखा है, वो देखकर आप समझ सकते हैं कि उसमें क्या trouble shooting करना है। अगर हमारा ई एम टू थाउजेंड पे पीसीएस ओपन का मैसेज आ रहा है तो पीसीएस अगर हमारा ऑपरेट हो गया है तो हम क्या करेंगे, पहला हमारा काम होगा कि बीपी प्रेशर को बिल्डअप करेंगे और अगर प्रेशर है तो मैसेज के अनुसार पेनाल्टी को रिकवर करेंगे। यानी अगर मैसेज आ रहा है कि ए नाइन को एफ एस पे दस सेकंड रखिए तो हम ए नाइन को एफ एस को दस सेकंड पे रखेंगे, और मैसेज आ रहा है कि ए नाइन को इमरजेंसी पोजीशन पर साठ सेकंड रखिए तो हम ए नाइन को इमरजेंसी पे साठ सेकंड रखेंगे। फिर अगर वाटर टेम्परेचर एक सौ एक डिग्री से अधिक शो कर रहा है तो हमको रेडिएटर फैन का चलना कंफर्म करना होगा, और अगर रेडिएटर फैन नहीं चल रहा है तो रेडिएटर फैन सर्किट ब्रेकर को रीसेट करेंगे अगर वो ट्रिप है तो, और उसके बावजूद नहीं चल रहा है तो हम कंट्रोल को सूचित कर देंगे। यदि हमको मैसेज में crowbar fired in T C C one या टी सी सी 2 का मैसेज आ रहा है तो संबंधित हम सर्किट ब्रेकर का रिसाइकिल कर देंगे। यदि मैसेज में आ रहा है कि no companion alternator आउटपुट, या आ रहा है नो ऑक्सिलरी जनरेटर आउटपुट। अगर इनमें से कोई मैसेज है, यानी ऑक्सिलरी जनरेटर का आउटपुट ज़ीरो बता रहा है या कंपेनियन अल्टरनेटर का आउटपुट बता रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो हमको ई सी सी वन में लगे जो ऑक्सिलरी जनरेटर फील्ड ब्रेकर है इसको चेक करना है, ECC 2 में लगे ऑक्सिलरी जनरेटर सर्किट ब्रेकर को चेक करना है और ऑक्सिलरी जनरेटर की जो शाफ्ट लगी है उसको चेक करना है। यानी इन दोनों सर्किट ब्रेकर को चेक करना है, अगर ट्रिप है तो इनको रीसेट करना है। और ऑक्सिलरी जनरेटर की शाफ्ट, ये सेंट्रलाइज्ड एयर फिल्टर कंपार्टमेंट में लोको लेफ्ट साइड लगा होता है, तो ये अगर शाफ्ट टूट गया है तो हमारा लोको फेल हो जाएगा, हमको तुरंत मदद की मांग करना पड़ेगा। AGFB को रीसेट करने के बाद भी काम नहीं चल रहा है तो इस सर्किट की हम AGFB की रिसाइकिल भी कर सकते हैं। अगर TCC से संबंधित कोई मैसेज आ रहा है, जैसे TCC failed to acknowledge load request या failed to acknowledge DB request यानी dynamic brake request, failed to acknowledge direction request, अगर इस टाइप का कोई मैसेज है TCC से संबंधित तो हम TCC का क्या करेंगे, रिसाइकिल करेंगे। डब्ल्यू डब्ल्यू गवर्नर का emphonal plug चेक किया जाएगा, अगर इसका emphonal plug ढीला है तो उसको हम टाइट कर देंगे। ई एम टू थाउजेंड में डाटा मीटर में हम जाकर थ्रॉटल हैंडल की पोजीशन चेक करेंगे कि हमारा यहाँ कंट्रोल स्टैंड पे थ्रॉटल हमने खोल रखा है और वहाँ थ्रॉटल हैंडल पोजीशन क्या बता रही है। अगर सेम है तब तो सही है, वरना हम कंट्रोल स्टैंड चेंज करके कोशिश करेंगे। शॉर्ट हुड का जो कंट्रोल स्टैंड है उसमें नीचे की तरफ पाँच सौ तिरालीस ए, पाँच सौ तिरालीस बी और पाँच सौ तिरालीस सी, ये जो कपलर है इनको हम चेक करेंगे इनकी टाइटनेस, और अगर ये ढीले हैं तो हम इनको टाइट कर देंगे। तो इस प्रकार इतने पॉइंट हो सकते हैं जिसके कारण हमारा Tractive Effort रिस्पांस ना कर रहा हो, तो हम इतने पॉइंट को चेकआउट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.